प्रोली मुलाइट प्रोली मुलाइट राकेश करें हम भी राकेशी सबसे पहले तो ओडियंस को बताए कि फिल्म किस तरह की बने वादी है सब्सक्रियों क्या कुछ इंक्रिडियंस है इस फिल्म का राकेश तो यह है कि अभी तो शुरुआत है फिल्म के बारे में पूरी जानकारी तो नहीं दे सकते हैं लेकर फिल्म में फूल रोमैंटिक है ड्रामा है अक्टर्शन है जो पंजाभी फिल्म हमें सब्सक्राशन और कुछ हट के मिलेगा कुछ अलग से ट्रीटमेंट मिलेगा कंइमन सरफ है मेला मेली मेले करना है ए sev जालली ड्राम सालनकारी नर्टमी मेली तो यह जाना है रोम तो ट्रीशन ही मेल्स छूरुआ है अ इतला के इस दिख़ोए यह किशा है भी जो किया माध़ या जो सब्सक्राइब गजिवेतात मेंजिशना का आपको अम्य मेंं जाता है, तो इस नेतासन 47 है छे कुछ ब्रतिक के भारेंधे नहीं मैं बता सकता ह। लेकर कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिले हैं तो क्या ये रियल में होगी क्योंकि आजकल जो आप पबलिक अभी बनावटी जो होते थे स्टेट लगाओ ये करो वो करो उन चीजों से दूर हो गई है चीज को सब पबलिको सब नेच्रल चाहिए इसर पानला से वार्व ये कंदर मेले की अलई जिसक धिकाया गया एक तुर और सिर्फ तो आप एकड़ाजके मेले को जिसक नामें बैर मेले अपे तुर आप इल्म देखेंगे तो यह आप गांफिक का हमारी इस तुरे सबकर सब्सक्राइए Ahh और कौन सा मेला होगा जिस मेला को आप कवर करें इस पर्म के लिए इसके लिए देखें इसमें मेला कोई भी हो सकता है क्योंकि बहुत डिपेंड करता है और फिल्म जो है वो पूरी पंजाब चंडी का अर्याना यहां भी यह शूट होगा कब से फ्रूपर जा रहा है और नेक्स मन जिसारे क्या असपास कास्टिंग बहुत इंबॉर्टन रोल प्ले करती है कास्टिंग आपने किस बिना पीक नहीं किर्दारों की में बात हो तो आप जब कहते हैं रियल स्पेस में है तो एक्टर की उस कैलिबर के होना होंगे जैसे करेक्स में और अच्छे होंगे और अच्छी स्टार कास्ट होगी पंजाबी स्मीमा की बात को एक नया इतिहास रच्रा आया वहां काम कर आया है तो यह एक नई चड़ान पे है पंजाबी इंदस्टिक तो और जो विप्यान भी दिकमर्शिली अच्छ एक होगा अच्छी बात है अगर आपकी जो रिज्नल लेंगवज में पिलम अगर ही टो हुए है आपकी जो लेंगवज है उनका प्रमोशन वह रहा है अच्छी बात है यह चिनेमा के लिए भी और ही ऐसा नहीं की हिंदी पीछ जारे लिए हिंदी ऐपनी जगह पे है रिजनल अपनी जगह पर सारी जितनी भी लेंगे हैं महराटी पंजावी ऑपनी अपनी जगह पर अपनी जगह बना रही है यह अछी बात है आज कि आवाज में होने वाला इस गाना आज हम लोग रिकॉर्ड कर रहे है जस्विंदर नेरुला के आवाज और शाहिद माले उनकी दोनों की आवाज है उसमें गाना बहुत अच्छा है डोलिया डोल बजा पुरा मेले का उसमें फ्लेवर है तो इस तरह आज हम लोग वेर वाला दुश्मन वेर का मलों दुश्मन थांट रहे हैं इसमें प्रश्चा के अपको लगा और सब्जेक्स कमझने है या जो आप इसके पुरूसर बने पुरूस्ट करने जा रहे हैं यह मारे बड़े भाई साब हैं इनका कॉंस इनका कॉंसर्ट था उम्हाला चलो पंजाब में एक फैसन है कि वहाँ पर जितने भी ठसन वाली कोई फिल्म मनती है ना तो सुपर दूपर हिरोगा तो मैंने को भी अच्छारा कंसर्ट है तो रो तीन फैमिलियों का आपस में यह जगड़ा चल रहे हैं जगड़ी के उपर यह फिल्म पनाना रहे हैं कि यहां अश्वान में लोगों में तक्रार हो रही थासन भाजी हो रहे हैं एक जटों में क्या जटों का एक आपना ख़्ाइस है कि अगर मेरे पास मेरे से आगे कोई चलना सके जो मैं करूँ मैं करूंगा वस में हूं कि हूँ अगी कास्टिंग आपने कास्टिंग कर रहे हैं कास्टिंगा चालू है इस बात के इसमें बहुत है हमें मालूम है किसमें जो किसी कॉपी नहीं लगे गिए पिच्चर किसी कोई कॉपीन यह लेकिन इसमें है कि थोड़ा सा डिफेंट है एक मेले में एक भाई बैन के सामने उसका भाई माल दिया जाता है बस उसी में उनकी दोने की ठसन चल जाती है और आज के यूद को देखते हुए यह पूरा कंटेंट बना है कि कुछ ऐसा सिमिलर प्रिष्ट भूमी तो पंजाब की रहेगी तो वहां की जो खुषबू है और वहां का जो फिलिंग है वो तो किदर भी बनाओ पिच्चर कोई भी सब्जेक्ट आने दो वो फिल्ट थोड़ा थोड़ा बहुत आही जाता है पंजाब को छोड़के बाहार निकल निकल नहीं सब्सक्राइब करने के चक्रवें उससे प्यार कर बैठें घरवाले जो बोलते हैं कि भी तुम या तो जो अपने कसम खाई थी हो का गए तो इस बैटर नहीं लोग लेके जाए अपके फिल्म फ्लोर पर कब लेगे जारे हैं आप लोगा कब लीज की पाली फिल्म फ्लोर पर सेथ मेक्स मंत में शूट पर चले जाएगी तर आप कुछ कहना जाएंगे फिल्म जिलाएगे ने जूएगी प्रडियूस करें हैं और राकेश जग्यजी जो हमारे डेरेक्टर हैं इस फिल्म के और इस फिल्म के नाम से आपको थोड़ा अंदाज़त हो गया होगा वहर क्या होता है लड़ाई हाना दुश्मन तो यह जैफिनिटली थोड़ा दमदार और खमदार होना चाहिए तो इसमें जो गाने हैं, जो मैं गा रही हूं, वो उसी तरह के हैं, इसलिए शायद मुझे चुना गया है, क्योंकि वो चाहते हैं कि उसमें दम खम हो, तो बहुत ही प्यारा गाना था कि टोलिया टोलवजा, मेरी चमडी, मतलब मेरी चमडी की बना दे जूती, और फिर उसे पाओं में डाल ले और फिर ढोल बजा, मतलब क्या देखिये, क्या अलफाज हैं और क्या उसके डेप्थ है, कि वो कहती है कि मेरी चमडी की चपल बना के तुम पाओं में पहनो और फिर ढोल बजा, तो ऐसा कुछ है, और बहुत ही खुबसूरत धुन है, और हमारे इसमें जो म्यूजिक का जिनोंने पूरा इसको बांधा है, वो राज है हमारे पुराने राज सेन, बहुत पहले से मैंने बहुत गाया इनके लिए और ये मुजिकल परिवार से हैं, आप लोग जानते ही हैं सब दिलिपसन समीर सेन फैमिली, तो ये उनी की फैमिली से हैं, और जानत दिदी आप ही गाएंगे, और ये हमारे प्रोड्यूसर साब खासका है, दुर्गाजी शाद, उनका ये था कि ये तो दिदी गाएंगी, तो बहुत ही अच्छी फिल्म बनने वाली है, आजकल पंजाबी फिल्में वैसे भी बहुत कमाल की बन रही हैं, और बहुत उन तो इस गाने में क्या खास बाती हैं और क्या खास बाते देखती हैं जब किसी भी गाने को अवाज देनी होती है है यहौड़ी गाने में बाद आच्छा हो गाने में हर इंसान हर आटिस्ट जो है वह चाए कि अच्छा दढून अच्छी चीज मोई लेकिन मुझे इसा होता है कभी कभी गाने में इतनी जगह नहीं होती लेकिन उसको खुबसूरत बनाना पड़ता है और मुझे इतना आलम है कि राज ने ये एक्सपेरिमेंट मेरे साथ बहुत बार किया है कि बहुत ही सरल धुन लेकिन उसमें फिर हम लोगों ने और अलग-अलग कुछ वैरियेशन्स दे के उसको गाने को उसके करना जब मैं गाती हूं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मुजिक डिरेक्टर जो गवाए उनके जो जहन में है वो मदे नजर रखते हुए मैं उसमें बहुत कुछ अपना क्रियेट करती हूं जो मेरा कुछ नहीं है तो सब इश्वर का वही क्रेट करवाता है जो भ बहुत खुछ हो जाते हैं और डिरेक्टर और प्रड्यूसर सब पसंद करते हैं और फिर इसलिए ही आज जो हूं मैं वो इसी वज़े से हुए मिन दिनों म्यूजिक की परिभाषा बदल गई है गानों को रीक्रिएट किया जा रहे तो उसकी कितने फेवर में है आप और क् अज़ अज़ बदलाव तो सुष्टी का नियम है बदलाव आता ही है और आ रहा है फिमल गाने मेल गा रहे हैं तो एकडम से एक जटका तो लगता है और हम कंपारिजन नहीं कर सकते यू कंपेर अपल्स और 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 उरंज़िस कहते है न उस प्राने सिंगर्स की बात अपन मंजे हुए इतने सब आज के नई पीरी के बहुत अच्छे भी हैं और कुछ टेक्नालोजी की वज़े से भी चल रहे हैं और फिर भी चले कुछ नयापन आ रहा है इश्वर करें कि वह बहतरी के लिए ही हो और बहतर लगे अच्छा लगे क्योंकि आज की जो जैनरेशन है वह बहुत ही छोटी उमर की जनरेशन सुनरही है उसको और उसको पॉपिलर कर रही है तो अब उस चीज को तो हम बदल नहीं सकते इसको तो ईश्वर ही बदल सकता है तो जो बदलाव है उसको हमें एक्सप्ट करना चाहिए है कि अच्छा संगीत सुनिये और संगीत जो है वो साक्षात इश्वर है तो अगर आप अच्छा संगीत सुनेंगे तो कानों को मधूर संगीत जब सुनने में आएगा तो एक तरह से meditation होती है तो वो इश्वर का आप नाम लेते हैं जब अच्छा संगीत सुनते हैं अपने आप उसमें लीन हो जाते हैं उसके साथ मिलाने वाला सिर्फ एक माध्यम है वो है संगीत तो अच्छा संगीत सुनिए ताकि आप सब ईश्वर के साथ एक डारेक्ट लिंक बना सकें यही मेरा मानना है दैनेवाद मेरी चमदिया मेरी चमदिया क्या था लफ्ज मुझे भूल गए मेरी चमदिया चनवे बना के जुतिया वे तु चम चम मेरी चमदिया चनवे बना के जुतिया वे तु चम चम पैरी पा हो तोलिया तोल वजा हो तोलिया तोल वजा हो तोलिया तोल वजा हो तोलिया तोल वजा था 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 इस गाने में खास बात जी है कि मेरी जो दीदी है, जयसुन निरूला जी हम लोग 15-16 साल के बाद वापिस में मिला हूं इस फिल्म में पंजाबी फिल्म है वेरिजा मेला और दीदी का मुझे बहुत सपोर्ट एस पिचर में और पुरा योगदान है और पंजाबी लेंग्व बढ़ी बैन ही तो मुझे बहुत बहुतुन का सपोरा और बहुत अच्छाई इन्हों ने गाना गए और मैं चाहता हूं कि भगवान इस गाने को बहुत बहुत संखरें और बुसमें मुझे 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 मोंका दिया दुल्गा सिंग जी और गनपत जी और उतम जी और व और तीन रोमेंटिंग्स हो गए, एक इटम्स हो गए, एक टाइटल्स हो गए. थान्वार. मैंने बहुत गाया इनके लिए और ये विजेकल परिवार से हैं आप जानते ही हैं सब दिलीपसन सिमुसन फैमिली ये उनहीं के फैमिली से हैं और बहुत अच्छे गाने पहले भी गवाये इनोंने मुझे और आज भी ये बहुत साल के बाद इनोंने फिर दिदी को याद किया और कहा कि ये तो गानन दिदी आप ही गाएंगे और ये हमारे प्रोडूसर साब खासर दुदाजी शाद उनका ये था कि ये तो दिदी ही गाएंगी तो भी अच्छी फिल्म बने वाली है आजकर तंजाबी फिल्में वैसे भी बहुत कमाल की बन रही है और बहुत उनमें इतना रस है फिल्मों के अंदर कि मैं खुद ह हरान हो जाती में जब देखती हूं कि बहुत ही शिदद से और महनत से बना रहे हैं लोग गाने में गाना अच्छा हो गाने में हर इंसान हर आर्टिस्ट जो है वो चाहता है कि अच्छा दूनी अच्छी चीज़ गार लेकिन मुझे ऐसा होता है कभी-कभी गाने में उतनी जगह नहीं होती लेकिन उसको खुबसूरत बनाना पड़ता है और मुझे इतना आलम है कि राज ने ये एक्सपेरिमेंट मेरे साथ बहुत बार किया है कि बहुत ही सरल धुन लेकिन उसमें फिर हम लोगों ने और अलग-अलग कुछ वैरियेशन्स देके उसको गाने को उसके सुरूप को ही ब मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मुजिक डिरेक्टर जो गवाए उनके जो जहन में है वो मद्दे नजर रखते हुए मैं उसमें बहुत कुछ अपना क्रियेट करती हूँ जो मेरा कुछ नहीं है तो सब इश्वर का वही क्रेट करवाता है जो भी करता है लेकिन जो भी मुझे कुछ होता है वो इतना अच्छ होता है कि मुजिक डिरेक्टर बहुत खुछ हो जाते है और डिरेक्टर और प्रडूसर सब पसंद करते हैं और इसलिए ही आज जो हूँ मैं वो इसी वज़ेसे मुझे मुझे की परिभाशा बदल गई है गानों को रीक्रियेट किया है आप और क्या मतलब एवर्ग्रीन गानों को रीक्रियेट किया जाना चाहिए ठीक है बदलाव तो सुष्टी का नियम है बदलाव आता ही है और आ रहा है फीमिल गाने मेल गा रहे हैं तो एकदम से एक जटका तो लगता है और हम कंपैरिजन नहीं कर सकते है यू कंपैर प्राने सिंगर्स की बात अपनी थी और इतने मंजे हुए इतने सब आज के नहीं पेडी के बहुत अच्छे भी है और कुछ टेक्नोलोजी की वज़े से भी चल रहे हैं और फिर भी चले कुछ नयापन आ रहा है इस्षवर करे कि वो बेतरी के लिए ही हो और बेतर लगे अ जो जैनेरेशन है वो बहत ही छोटी उमर की जैनेरेशन सुन रही है उसको और उसको पॉपिलर कर रही है तो अब उस चीज को तो हम बदल नहीं सकते इसको तो इश्वर ही बदल सकता है तो जो बदलाव है उसको हमें एकसेट करना चाहिए प्रिए प्रिए अच्छा संगीत सुनिये और संगीत जो है वो साक्षात इश्वर है तो अगर आप अच्छा संगीत सुनेंगे तो कानों को मधूर संगीत जब सुनने में आएगा तो एक तरह से अच्छा संगीत सुनिये तो आप अप शुन लेते हैं जो अच्छा संगीत सुनिये तो आप सब इश्वर के साथ एक डिरेक्ट लिंक बना सकें यही मेरा मानना है जन्यवार अगर इस गाने की रूम गुना दे आपा है वी ओडियोंस के लिए मेरे चमदीया ड्लफ संगीतiset का बेलन राता झांता था diyor कि जिए है अला प्र देड़ना बढ़े है जला दिया बढल का मेरे चमदीया चमदीया चंदा यह सकीं रूम है वे तुझामचा मेरे मेरे चमदीया जलना बढल के जुत्यां मेरे चम दिया चन्ना वे बना के जुतियां वे तु छम छम पैरी पा हो तोलिया तोल वजा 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 हो त तुमस्त मुद्धा हार। जुननने ओ पाग्नावारा तेरी थैरा होने सारा परिया मेला लुत देजा ओ जौनी दों बचा सूनिया दों बचा अज जौनी रिचा मुदी मेख थै कर दों दों मatous- मया तोदे नौन वीडियो करे? वीडिए सै को लो समें पोले ठोल मत जा 各वर जार ओढ़ जार ओढ़ जार shows सर आज के गाने के बताएं कि क्या गाना क्या टोन क्या मूड बहुत ही सोना गाना गाया जी मैं जह ओदेवेच मिलब फन है मस्ती है रोमान से गाने दिवेच ते सब्सोने कर लेक मेरा पहला गाना जस्पिंदर नेरोला जी नाल है ते मैं बड़ा खुशा कि मैं दराल मेनों पाकी मैं एस पूली टीमनों मेरे वल्लों बहुत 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 कामना देऊंगा प्रडूसर साड़े साड़े गंपद दुर्गा ते उत्तम जी ते विज़राइक्टर राज सेंग गाना लिख्या हैरी ने ते साड़े डिरेक्टर जेने है राकेश जगीयो बहुत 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 कामना दे तर बाता थेंग य।